तो फाइनली दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते होंगे, पिछले रविवार यानी कि 12 नवंबर को दिवाली के खास मौके पर सिनेमा घरों में रिलीज हुई थी बॉलीवुड के सुल्तान और सुपरस्टार सलमान खान की फिल्म टाइगर 3, जिसने सिनेमा घरों में 12 दिन पूरे कंप्लीट कर लिए हैं और फिल्म को रिलीज हुए आज सिनेमा घरों में 13वां दिन चल रहा है। लेकिन फिल्म की कमाई है कि रुकने का नाम नहीं ले रही है। दुनिया भर के Box Office पर फिल्म अब भी अच्छा कलेक्शन कर रही है। कुछ लोगों का कहना था कि tiger 3 Box Office पर फ्लॉप हो जाएगी, लेकिन जिस तरह से फिल्म Box Office पर अभी परफॉर्म कर रही है तो उसे देखकर यह कहना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा कि फिल्म बहुत जल्दी Box Office पर सुपरहिट होने वाली है, क्योंकि पूरी दुनिया में फिलहाल अगर किसी का जलवा है तो वो है सिर्फ और सिर्फ बॉलीवुड के सुल्तान भाईजान सलमान खान का। लेकिन आज मैं आपसे बात करने वाला हूं, टाइगर 3 सिनेमा घरों में 12 दिन कंप्लीट कर चुकी है, आज फिल्म को 13वां दिन है, लेकिन फिलहाल अभी तक फिल्म का Box Office पर कैसा परफॉर्म रहा, अपने पहले 12 दिनों में टाइगर 3 टोटल इंडिया के अंदर कितनी कमाई कर चुकी है, वहीं फिल्म का पूरे वर्ल्ड में टोटल कितना कलेक्शन हो चुका है और आज अपने 13वें दिन ये फिल्म कितनी कमाई करने वाली है और फिल्म का 13 दिनों का टोटल Box Office Collection कितना हो जाएगा, फिल्म का बजट कितना था, फिल्म Box Office पर हिट रही या फ्लॉप। तो अगर बात करें फिल्म टाइगर 3 की तो ये एक स्पाई यूनिवर्स की मूवी थी। स्पाई यूनिवर्स में इससे पहले शाहरुख खान की फिल्म पठान आपने देखी थी और पठान में भी दोस्तों आपको टाइगर 3 की झलक देखने को मिली थी और तभी से फैंस इस फिल्म के लिए बहुत ज्यादा एक्साइटेड थे और इस फिल्म का आपसे नहीं बल्कि सालों से इंतजार था। और जब ये फिल्म रिलीज हुई तो ऐसे टाइम पर रिलीज हुई और ऐसे टाइम पर रिलीज होने के बावजूद फिल्म का ऐसा परफॉर्म ये वाकई हैरान कर देने वाला है, क्योंकि दोस्तों दिवाली का मौका था, लेकिन उसके बावजूद फिल्म ने अपने वर्ल्ड कप में भी Box Office पर इतना अच्छा परफॉर्म किया कि शायद अगर कोई और फिल्म होती तो अब तक Box Office पर ढेर हो जाती। लेकिन ये बड़ा सुपरस्टार है, ये बॉलीवुड का सुल्तान है, ये बॉलीवुड का सलमान खान है, ये बॉलीवुड का भाईजान है। यही वजह है कि अभी तक tiger 3 Box Office पर जमी हुई है, वरना जहां एक तरफ वर्ल्ड कप अपने पूरे सबाब पर चल रहा था, वहां टाइगर 3 ने Box Office पर पैसा कमाने में कोई भी कसर नहीं छोड़ी। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए मैं आपको बताता चलूं कि मनीष शर्मा के डायरेक्शन में यह फिल्म बनी थी जिसको प्रोड्यूस किया था आदित्य चोपड़ा ने। फिल्म में हमें सलमान खान और विलन के रूप में इमरान हाशमी, ब्यूटीफुल कैटरीना कैफ अहम किरदारों में नजर आए थे। लेकिन दोस्तों शाहरुख खान का स्पेशल कैमियो भी हमें इस फिल्म में देखने को मिला था, लेकिन फिल्म के प्रमोशन में कोई कसर नहीं छोड़ी गई थी। आपको बताता चलूं कि मैं टाइगर 3 को बनाने में 300 करोड़ रुपए खर्च हुए थे।
ऊपर से 25 करोड़ रुपए प्रमोशन में लग गए और कुल मिलाकर 325 करोड़ फिल्म टाइगर 3 का टोटल बजट था। और टाइगर 3 को Box Office पर हिट और सुपर हिट होने के लिए कम से कम 300 करोड़ रुपए की नेट कमाई इंडिया से करनी थी, तो वहीं फिल्म को पूरे वर्ल्ड में लगभग 500 करोड़ रुपए से ज्यादा कमाने थे। लेकिन फिलहाल बात करूं मैं अभी तक के Box Office कलेक्शंस की, तो सबसे पहले मैं आपको बताता चलूं कि फिल्म के मेकर्स ने बहुत बड़े लेवल पर फिल्म को रिलीज किया था। लगभग 9000 स्क्रीनों पर यह फिल्म पूरे वर्ल्ड में रिलीज हुई थी और फिल्म दिवाली के दिन 12 नवंबर को रिलीज हुई थी। जी हाँ दोस्तों, दिवाली का दिन था और लोग बिजी रहते हैं, त्योहार मनाते हैं, लेकिन बावजूद इसके टाइगर 3 अपने पहले दिन पूरे इंडिया से 44 करोड़ 50 लाख रुपए की रिकॉर्ड तोड़ कमाई की थी और यहाँ पे टाइगर 3 44 करोड़ 50 लाख रुपए कमाकर इतने सारे रिकॉर्ड अपने पहले दिन बना चुकी थी जो कभी किसी ने सोचा भी नहीं था। दोस्तों, सलमान खान के कैरियर की ये फिल्म सबसे बड़ी ओपनर बनी थी। दिवाली के मौके पर रिलीज होने के बावजूद अब तक की सबसे बड़ी फिल्म बनी थी। साल 2023 की तीसरी सबसे बड़ी ओपनर बनी थी। लेकिन यहाँ पे टाइगर 3 ने अभी तक Box Office पर सभी को हैरान किया है। आपको बताता चलूं मैं कि टाइगर 3 का जो फर्स्ट डे का worldwide collection था वो चौरानवे करोड़ रुपए का रहा था। उसके बाद दूसरे दिन फिल्म ने उनसाठ करोड़ रुपए कमाए थे क्योंकि दिन था मंडे। तीसरे दिन फिल्म में चौवालीस करोड़ पिचहत्तर लाख रुपए कमाए थे और उसके बाद चौथे दिन जब इंडिया वर्सेस न्यूजीलैंड का सेमीफाइनल मैच था 15 नवंबर को, इस दिन भी फिल्म के कलेक्शन 21 करोड़ 25 लाख रुपए की कमाई हमें देखने को मिली। तो उसके बाद पांचवा दिन ऑस्ट्रेलिया वर्सेस साउथ अफ्रीका का सेमीफाइनल मैच, लेकिन यहाँ पे भी टाइगर 3 जमी रही। 18 करोड़ 575 लाख रुपए की कमाई फिल्म अपने पांचवें दिन कमाए। छठवां दिन फिल्म के कलेक्शन में थोड़ी सी गिरावट हमें देखने को मिली और फिल्म ने कमाए 13 करोड़ 25 लाख रुपए। सातवां दिन था फिल्म का पहला सैटरडे और फिल्म की कमाई थी 18 करोड़ रुपए। लेकिन उसके बाद आता है आठवां दिन यानी कि इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया का फाइनल मैच। इस दिन वाकई फिल्म के कलेक्शन में हमें गिरावट देखने को मिली क्योंकि पूरे हिंदुस्तान की जनता इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया का मैच देख रही थी। नौवें दिन फिल्म का कलेक्शन रहा था 7 करोड़ 30 लाख रुपए का। दसवें दिन फिल्म ने कमाए थे 6 करोड़ 70 लाख रुपए और अपने पहले 10 दिनों में फिल्म टाइगर 3 दो सौ चौवालीस करोड़ 80 लाख रुपए इंडिया नेट्स कमा चुकी थी। वहीं पर फिल्म का इंडिया में ग्रॉस कलेक्शन दो सौ अंठानवे करोड़ रुपए हो चुका था। ओवरसीज से फिल्म ने कमा लिए थे 102 करोड़ 50 लाख रुपए और कुल मिलाकर पूरे वर्ल्ड में 400 करोड़ 50 लाख रुपए की कमाई अपने पहले 10 दिनों में फिल्म टाइगर 3 कर चुकी थी। ग्यारहवें दिन फिल्म का कलेक्शन रहा 6 करोड़ रुपए का। बारहवें दिन फिल्म ने कमाई 5 करोड़ रुपए और 12 दिनों की टोटल कमाई फिल्म टाइगर 3 की दो सौ छप्पन करोड़ रुपए इंडिया से नेट हो चुकी थी। वहीं फिल्म का जो वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन था दोस्तों वो 418 करोड़ रुपए हो चुका था। लेकिन बात करूंगा मैं आज तेरहवें दिन की, तो आज तेरहवें दिन सलमान खान की फिल्म टाइगर 3 पूरे इंडिया से लगभग 4 करोड़ रुपए की कमाई कर रही है और फिल्म का टोटल 13 दिनों का Box Office collection इंडिया के अंदर दो करोड़ रुपए नेट हो रहा है। तो वहीं फिल्म पूरे वर्ल्ड में 425 करोड़ रुपए कमा रही है। अब बात आती है हिट और फ्लॉप की, तो मैं आपको बताऊं कि मैं 325 करोड़ फिल्म का बजट है, लेकिन यहाँ पे फिल्म को Box Office पर हिट और सुपर हिट होने के लिए कम से कम पूरे वर्ल्ड में 500 करोड़ रुपए से ज्यादा की कमाई करनी थी। अब कल है सैटरडे और परसों संडे, अगर माना कि फिल्म के कलेक्शन में उछाल आएगा तो अब टाइगर 3 कहाँ पे पहुंचेगी, ये फिल्म देखने वाली बात होगी, जो कि 425 करोड़ रुपए ही हुए हैं वर्ल्ड वाइड में 13 दिनों में, अब 14 दिन में, 15 दिन सैटरडे और संडे। तो यहाँ पे अब देखने वाली बात होगी कि Tiger 3 Box Office पर किस तरह से परफॉर्म करती है। दोस्तों अब देखना यही है कि क्या टाइगर 3 500 करोड़ रुपए का आंकड़ा पार करेगी, क्योंकि ये फिल्म Box Office पर हिट तभी होगी जब पूरे वर्ल्ड में 500 करोड़ रुपए से ज्यादा की कमाई करेगी। लेकिन आपको क्या लगता है, Tiger 3 Box Office पर हिट हो जाएगी या फिर हो जाएगी फ्लॉप? कमेंट करके जरूर बताएं। बाकी और भी ऐसी ही अपडेट्स पाने के लिए आपके अपने चैनल BOLLYWOOD REVIEW को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्णा दोस्तों।